रहमान रहीम। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये चुकंदर है, शलजम है और रेड मूली है। इसको आप चुकंदर समझने की गलती मत कीजिएगा, ये रेड मूली है और गोल शेप में है, बड़ा ज़बरदस्त होता है, बड़ा टेस्टी मूली होती है ये। और ये अपडेट देख रहे होंगे बारह बारह दो हज़ार तेईस है, यहाँ शलजम और चुकंदर मैंने लिखा हुआ है, मूली को छोड़ दिया है जगह की तंगी की वजह से। और ये तीनों पैकेट आप देख रहे हैं, इनको हमने पहले इस इन बीजों को लगाया था इस जाली के अंदर। जाली के अंदर लगाने के बाद पर्दा इसके अंदर डाल दिया था, क्योंकि जब आप पनीरी लगाते हैं, बीज लगाते हैं, छोटे पौधे होते हैं तो उनको धूप की ज़रूरत नहीं होती है, सायदार जगह पे उनको लगाया जाता है। तो हमने सायदार जगह पे पनीरी तैयार की। पनीरी तैयार करने के बाद अब हम इनको यहाँ पे शिफ्ट कर रहे हैं। हमारा कैमरामैन ये दिखाए आपको कि ये देखें, ये लाइन से मैं इनको शिफ्ट कर रहा हूँ यहाँ पे। अब इन तीनों पौधे इसके अंदर तीनों तरह के यहाँ पे मिक्स हैं। इसमें चुकंदर भी है, इसमें मूली भी है, इसमें शलजम भी है। और इस तरह ये देखें, इतने साइज़ का पौधा जब आपका तैयार हो जाए तो अब आप इसको दूसरी जगह जहाँ आप चाहते हैं, जहाँ धूप भी हो, और वहाँ पे आप इसको शिफ्ट कर दें। तो ये क्या होगा, ये अभी 25 दिन हुआ है, इस साइज़ का पौधा बन गया है। अब जब हम इनको लाइन का जो आपस का फासला है ये हमने लाइन से लगा दिया है, बिल्कुल लाइन से लगाएं, खूबसूरत भी लगता है देखने में। जब ये बड़ा होगा तो बहुत ही हसीन लगेगा। तो लाइन का फासला आपस में एक फिट का होना चाहिए और पौधे से पौधे का जो फासला है ये आप ज़्यादा नहीं, आप छः इंच का रखें तो बेहतरीन रिजल्ट देता है। बेहतरीन रिजल्ट के लिए सबसे अहम चीज़ ये भी है कि ये बालू मिट्टी होनी चाहिए और इसमें मिक्स है, इसमें सड़ा हुआ गोबर को मिक्स करें ताकि मिट्टी भुरभुरी हो, क्योंकि जितनी चीज़ें ज़मीन के अंदर होती हैं, चाहे वो आलू हो, चुकंदर हो, शलजम हो, मूली हो, इस तरह की जो भी चीज़ें हैं जो ज़मीन के अंदर होती हैं, तो उनके लिए ज़रूरी है कि आपकी मिट्टी बहुत नरम होनी चाहिए। जब तक मिट्टी अंदर से नीचे से नरम नहीं होगी तो इन चीज़ों को फैलने फूलने का या का मौका नहीं मिलेगा, जगह नहीं मिलेगी, तो फिर ये चीज़ें उस तरीके से नहीं होंगी, वो रिज़ल्ट आपको नहीं मिलेगी। तो इस तरह आप अपने घर में अगर कहीं कोई जगह है तो ये कोशिश करें इंशाल्लाह। अब ये एक महीना ज़्यादा नहीं है, सिर्फ एक महीना और चाहिए, तो एक महीने में ये गाजर, मूली, चुकंदर सब आपको खाने को मिलेगा। और मैं आपको दिखाता हूँ कि ये देखें, मैं इसके अंदर अभी दो महीना पहले चुकंदर लगाया था, ये चुकंदर हम लोगों ने इस्तेमाल कर लिया है। ये एक बड़ा सा पौधा आपको नज़र आ रहा है, इसके अंदर छोटा सा चुकंदर बना हुआ है। आज भी इसमें से हम लोगों ने चार पांच चुकंदर निकाल लिया है और एक महीने से हम लोग तकरीबन इस्तेमाल कर रहे हैं, बल्कि पंद्रह बीस दिन से, तो ये इस्तेमाल का सिलसिला जारी है। इसी तरह मूली भी मैंने यहाँ पे लगाई थी, ये देखें आप। अब ये मूली हम आए दिन इस्तेमाल करते हैं। आज भी देखें यहाँ से दो तीन मूलियाँ हम लोगों ने निकाली हैं, यहाँ से निकाली हैं, इस जगह से निकाल ली है। अब ये देखें इनके अंदर मूली बिल्कुल तैयार है, जब चाहे निकाल कर इस्तेमाल कर सकते हैं। और हम लोग गाए गाए आते रहते हैं, पिकनिक मनाते रहते हैं। हम मैं मैं, मैं आता हूँ, हमारी वाइफ आती है, हमारे बेटी दामाद आते हैं, हमारे नवासा नवासी, ये प्यारे प्यारे नवासा नवासी हमारे आते हैं। ये एक नवासी हमारी प्यारी सी यहाँ खड़ी है, इसके अलावा वो नवासा हमारा एक है, इधर वो अपनी अपने काम में लगा हुआ है। इधर ये जो हमारा सबसे प्यारा नवासा ये अब्दुल्ला है, ये भी यहाँ पे मौजूद है। और सबसे ज़्यादा प्यारी नवासी हमारी एक है। और ये सब यहाँ पे आते जाते रहते हैं, खुश होते हैं। और ये हमारी होम मिनिस्टर भी इधर हैं, आज इन्होंने बड़ी मेहनत की है। आम को मैं दिखाऊं कि आम को मैंने इनके नाम पे कर दिया है। ये आम इन्होंने आज इसकी पत्ते जो सूख रहे थे सबकी इन्होंने कटाई छटाई की है, क्योंकि ये पतझड़ का मौसम है और इस मौसम में पत्ते झड़ जाते हैं, तो इसलिए जो पत्ते सूख रहे थे सबको इन्होंने गंजा किया है। गंजा करके अब है इंशाअल्लाह अज़ीज़ नए सिरे से इसमें पत्ते निकलेंगे। तो मैं आज की जो मूवी बना रहा था वो इसलिए कि मैं आपको दिखाऊँ शलजम, गाजर, मूली, चुकंदर किस तरीके से हम लोग ज़मीन में लगाते हैं। तो ये मैंने आपको बता दिया। इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो जो नित नए तजर्बात हैं हमारे, मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। हमारा जो चैनल है आयशा इन चैनल को ना सिर्फ आप देखें बल्कि उसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं आपको इस तरह नित नए तजर्बात से आप लोगों को मुस्तफ़ीज़ करता रहूँगा कि जो प्रैक्टिकली मैंने किया है। तो ये जो मैंने आपको बताया, बस लाइन का फासला आपस में एक फिट का होना चाहिए और पौधे का फासला आपस में चेंज का हो, जैसा कि आपको नज़र आ रहा होगा। इस तरीके से आप करें और पूरे जब तक सीज़न है इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। मिर्ची के हवाले से मैंने आप लोगों को वीडियो बना के शेयर किया है, यकीनन आप लोगों ने देखा होगा, अपने तजर्बात को मैं लोगों मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। तो इंशाअल्लाह आप मिर्ची के हवाले से, अमन करीब बैगन के हवाले से मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे पालक है, इसको हम लोगों ने इस्तेमाल कर लिया, लगाया, काफ़ी अरसे तक इस्तेमाल करते रहे, अब तो इसमें बीज निकल रहा है। तो बहरहाल आप लोग लाइक करें, सब्सक्राइब करें, इंशाअल्लाह मैं अपना तजर्बा आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा। यहाँ पे जो ज़मीन होती है मिलती है, यहाँ पे गुलशन ज़िया का इलाका और Orangi Town का इलाका है। यहाँ पे छः लाख, सात लाख, आठ लाख में आपको एक सौ बीस गज़ की ज़मीन मिलती है। बेहतरीन ज़मीन है, ज़रख़ेज़ ज़मीन है, जो चाहें यहाँ पे पैदा करें। मैं एक एक करके आपको अपने इस बाग बगीचे का, यहाँ माल्टा भी है, मौसमी भी है, चीकू भी है, आम भी है और शरीफा भी है और लेमन भी है, कागज़ी लेमन, पपीता भी आप देख रहे होंगे, तरह तरह की चीज़ें यहाँ पे हैं। मैं बारी बारी सब का जो तजर्बा अपना है वो मैं आपसे शेयर करूँगा। वमा अलैना इल्लल बला।